तो आज के इस वीडियो में हम यह वाले जो इवोलुशन चैप्टर के क्लास 12 का जो इवोलुशन चैप्टर के यह डाइग्राम है इसको क्लियर करेंगे क्योंकि NCRT का डाइग्राम है बहुत इंपॉर्डेंट है प्लेसेंटल मेमल तो यह प्लेसेंटल मेमल से और और उस्ट्रिलियन मार्शुपियल तो पहले इसका डाइग्राम को क्लियर करेंगे तो आपको सिंपल एक याद रखना है मैम मैम लेकर उनका कोई फैबरेट सबजेक्ट होगा FOREIGNSIC SCIENCE जब उनको यह मिल गया तो उन्होंने जब CHOOSE क्या लिया हाइस STUDY में मैम लेकर FOREIGNSIC SCIENCE बोली वाव मैम मैम लेकर LE से आपको जाज रहां FOREIGNSIC SCIENCE बोली वाव मतलब डबलो से वॉल्फ, बोली, बियो, मतलब बॉपकेट, फॉरिंसिक साइंस, मतलब F.S, फ्लाइंग स्क्वेरल, समझ में आ रहा है न, यह देखो, लेकर मतलब L.E, मतलब यहाँ पर मैम का M है, A है, M है, यह उठाया, यह बना दिया, M,O, एंटियेटर, माउस, लेकर का L.E उठाया, बना दिया, लेमूर, जो बोलना आपको, फॉरिंसिक साइंस का F.S लिया, क्या बनाया, फ्लाइंग स्क्वेरल, फ्लाइंग स्क्वेरल, अब क्या हुआ, बॉपकेट, बॉपकेट का हुआ, बॉपकेट बोली से, वाउ से डबलु सो वॉल्फ, अब देखो, यह तो आपका प्लेसिंटर में में याद हो गया, अब आपको याद रखना ऑस्ट्रियलियन मार्शोप्यल, तो आस्ट्रियलियन मार्शोप्यल कुछ नहीं है, यह मोल है, तो यह भी मोलोंगे, लिए आग याद रख सकते हो, spotted kus kus, kus kus, kus kus, ऐसे ही है, आप कैसे याद कर सकते हो, इसको, SC, आपको पता है, कास सिस्टम जो होता है, जेनरल, OBC, SC, SC, और एक आपको यह याद करना होगा, flying phalanger, तो मैं आपको recommend करूँगा, कि यह ऐसे ध्यान में रखना, trick चेकर मत पढ़ना, एक trick से याद कर लो, हो जाएगा, अब देखो, यह bobcat है, यह भी cat है, यह कौन सा cat है, tasmanian tiger cat, cat से यह भी याद रखना होगा आपको, यह wolf है, यह कौन सा wolf होगा, tasmanian, tasmanian, तो आप यहाँ याद रखना नेम वही है, किसी में marsupia लगा हुआ है, किसी में tasmanian लगा हुआ है, तो ज इसे, यतना ठीक है तो ऐसे करके आप यह diagram याद कर सकते हो,